16.17 सितंबर में आई सरदार सरोवर की बार से कई मकान द्वस्तों हो गए कई लोगों का घर का सामान और मवेशी बह गए जिसके बाद सीम शिवराज सिंग चोहान ने प्रभावितों के नुकसान की पूरी भरपाई करने की निर्देश खुले मंच से दिये मकान किसी के डूब लो जाओ प्रैम सिंग जी जयंदर जी बढ़वानी में भी जाके कह दे रहां सरदार सरोवर के पानी में भी डूबे होंगे तो मैं मौब जाओ रहा दूगा चिंता ना करे मेरी जंता मैं तुम्हारे लिए हूँ मैं तुम्हारे लिए हूँ हो गया नुकसान तो को रोईंगे जा नुकसान हो गया तो मैं भरभाई करूंगा सरवे का काम चालू करवा दिया पटवारी और पूरा रेवेन्यू का अमला सरवे करें महीं प्रशासन ने भी अलग-अलग की में गठित कर सरवे करवाया महीं अब 36 दिनों बाद कुछ प्रभावितों के खाते में 5000 और 10,000 रुपई की राशी आई जिसके बाद प्रभावित अब खासे नाराज है लोगों का कहना है कि लाखों के नुकसान होने के बाद मात 5-10,000 की राशी डाल कर प्रभावितों का मजाग बनाया गया वहीं लोगों ने प्रशासन द्वारा किये गए सर्वे पर भी कई सवाल खड़े की है लोगों का कहना है कि जिन लोगों के घर पूरे ध्वस्त हो उन्हें 5000 और जिनके घर के सामने पानी नहीं गया उन्हें 10,000 की राशी गई प्रभावितों ने सर्वे टीम पर भेदभाव का आरूप लगाते हुए चार्च कर्वाने की मांग की है भारती नियूज के लिए जफर अली के रेपोर्ड आपका नाम अब्दल रौप हमारा मकान बेगे हैं बाड में और हम परेसान है और जो आंगनवडी की टीम अई थी सर्वे करगी नगरपली के करमुचा रहे थे करने करगे हमारे ढकुमेंट डेल बेगे अलार काड बाड अगेरा और उसका भावजयों ने जो पेसा डाला है हुआ भुम का जया रुमारा मकान नच्टना भूगी है को जो चुके हर जिनके मकान मी टुटें जिनक बहुंम ऑनी भरा हुआ makesına रुदेजिक्ट अुरो मैं नजिए बरा इंको जड़जा साजार उपई डले हाँ समः तक के सर्वेश वाद नम्बर दस ना मॉला क्या सब्सक्राइब ना लॉपाद ना रॉपाद इंक जानल एवर